जीतन राम मांझी की पार्टी धमकी दे रही है कि अगर भारतीय जनता पार्टी हमें कुछ बोलेगी तो हमें देरी नहीं लगेगी, हम सरकार गिरा देंगे। जीतन राम मांझी का कहना है कि हमारी पार्टी के चार विधायक हैं और जीतन राम मांझी जी की पार्टी के अनुसार या कह लीजिए कि उनके अनुसार अगर चार विधायक वापस ले लेंगे तो फिर बिहार में भारतीय जनता पार्टी और जदयू की जो सरकार चल रही है वह गिर जाएगी। जीतन राम मांझी एक प्रकार से धमकी दे रहे हैं और जीतन राम मांझी यह चेतावनी ऐसा देना चाहते हैं जिससे वाकई में जदयू और भाजपा की धड़कन तेज हो जाए। जीतन राम मांझी को लेकर भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जब हमला बोला गया तो वे अचानक मुकेश सहनी से मुलाकात करते हैं और जब उनकी मुलाकात होती है तो इसे लेकर भी खूब चर्चा होती है। और अब तो खुलेआम जीतन राम मांझी कह रहे हैं कि राम राम जपना पड़ेगा भारतीय जनता पार्टी को अगर हमने अपना समर्थन वापस ले लिया तो। इधर भाजपा की तरफ से कहा जा रहा है कि जीतन राम मांझी पर उम्र का असर हो गया है, उनको अब उनकी अब उम्र ज्यादा बढ़ चुकी है तो जीतन राम मांझी को कुछ समझ में नहीं आ रहा है क्या बोल रहे हैं और क्या नहीं बोल रहे हैं। भाजपा का तो कहना है कि अपने बेटे की राजनीतिक भविष्य के लिए उन्हें घर पर बैठकर अब राम राम जपना चाहिए। अब नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप देख रहे हैं हमारा विशेष कार्यक्रम एक्सप्लेनर।
जब से हम इनके बारे में जाने हैं तब से यहाँ हम डेली आते हैं। यहाँ पे कभी किसी दिन साबूदाना खिचड़ी तो किसी दिन इडली तो किसी दिन पोहा, डेली कुछ ना कुछ। मीन्स सबसे हेल्दी अगर पटना में सुबह का अगर आपको ब्रेकफास्ट करना है तो आप आ जाइए पटना जू के पास गेट नंबर टू, और यहाँ पे सबसे बेहतरीन सुबह का ब्रेकफास्ट आपको मिलेगा।
जीतन राम मांझी की तरफ से ब्राह्मण और दलित एकता भोज का आयोजन किया गया और इसके बाद से बिहार सरकार में मंत्री और भारतीय जनता पार्टी के नेता नीरज कुमार बबलू ने कहा कि जीतन राम मांझी पर उम्र का असर हो गया है। उन्होंने तो जीतन राम मांझी को एक प्रकार से नसीहत देते हुए कह दिया कि अब उनका उम्र हो गया है और अब उन्हें राजनीति से किनारे होकर, मतलब कि राजनीति छोड़कर घर में बैठकर राम राम जपना चाहिए। जीतन राम मांझी के एक बेटे नीतीश कुमार की सरकार में मंत्री हैं और इसका भी जिक्र करते हुए नीरज कुमार बबलू ने कहा कि अपने बेटे की भविष्य को देखते हुए जीतन राम मांझी को अब राजनीति छोड़ ही देनी चाहिए और घर पर बैठ जाना चाहिए। अब भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जब ऐसा बोला गया तब जीतन राम मांझी की पार्टी के प्रवक्ता सामने आए और उन्होंने कहा कि नीरज कुमार बबलू जीतन राम मांझी को सलाह देने वाले कौन होते हैं। इस बात पर धमकी देते हुए जीतन राम मांझी की पार्टी की तरफ से कह दिया गया कि हमारे पास तो चार विधायक हैं और हम अगर अपने चार विधायकों का समर्थन वापस ले लेंगे तब भारतीय जनता पार्टी को पता चल जाएगा। मांझी जी की पार्टी का कहना है कि सरकार है तब नीरज कुमार बबलू मंत्री बने हुए हैं और अगर हम समर्थन वापस ले लेंगे तब सड़क पर उन्हें भी आकर राम नाम जपना पड़ेगा। जीतन राम मांझी की पार्टी के प्रवक्ता ने कहा कि कुछ भी बोलने से पहले भारतीय जनता पार्टी के नेता और मंत्री को सोचना चाहिए कि वे किसके बारे में क्या बोलने जा रहे हैं।
पूरी कहानी यह है कि जीतन राम मांझी इस समय इस बात को बखूबी समझ रहे हैं कि बिहार में सरकार चलाने के लिए उनकी जरूरत कितनी ज्यादा है और सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है कि इस समय मुकेश सहनी और जीतन राम मांझी इस के बीच रिश्ते काफी घनिष्ठता वाले हैं और दोनों इस बात को जानते हैं कि दोनों मिलकर भाजपा और जदयू को जब चाहे जैसा चाहे वैसा झुका सकते हैं। जीतन राम मांझी पिछले कुछ समय से लगातार इस बात पर बयानबाजी भी कर रहे हैं जो भारतीय जनता पार्टी के लिए घातक हो सकता है, लेकिन फिर भी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से कुछ नहीं कहा जा रहा है। और यह इस बात का प्रमाण है कि जीतन राम मांझी का दबाव भाजपा पर किस प्रकार से है। जब भारतीय जनता पार्टी के कोई नेता जीतन राम मांझी के जीभ काटने का बयान देते हैं तब उनके ऊपर भारतीय जनता पार्टी कार्रवाई कर देती है, लेकिन जीतन राम मांझी को लेकर भाजपा का कोई भी बड़ा नेता कुछ नहीं बोल रहा है। दूसरी तरफ शराबंदी को लेकर वे लगातार सवाल उठा रहे हैं, लेकिन जदयू की तरफ से भी उन्हें कुछ नहीं कहा जा रहा है, क्योंकि इस समय शायद जीतन राम मांझी का समय चल रहा है। दूसरी तरफ जीतन राम मांझी और मुकेश सहनी के बीच उत्तर प्रदेश के चुनाव के लिए गठबंधन हुआ है और यह गठबंधन उत्तर प्रदेश का सिर्फ कहने के लिए नहीं है, बल्कि इसका असर बिहार में भी देखने को मिल रहा है, क्योंकि इसका दबाव एनडीए के दो बड़े दलों पर पड़ रहा है। भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनाइटेड के नेता ना चाहते हुए भी अपना मुंह बंद करने को मजबूर है। जीतन राम मांझी इसके पहले भी कई बार बोल चुके हैं कि जब जरूरत पड़ेगी तब हम बता देंगे कि हम क्या है। मतलब कि वे धमकी देते हैं कि अगर जरूरत पड़ी और हमारी बात को नहीं माना गया तो हम सरकार गिराने में देरी नहीं करेंगे। और सबसे खास बात है कि जीतन राम मांझी कभी इस पाले में कभी उस पाले में आते जाते रहे हैं, मतलब कि उनके लिए हर तरफ का दरवाजा भी खुला है और इसमें तो विपक्षी दलों को भी उनकी जरूरत है। बाकी फिलहाल जीतन राम मांझी हर बात पर धमकी दे रहे हैं और भाजपा तथा जदयू को चेतावनी दे रहे हैं और आगे यह सिलसिला कब तक चलता रहेगा यह देखने वाला होगा। अगर जदयू या भाजपा की तरफ से इस सिलसिले में कुछ कहा जाएगा तो उसे भी हम आप तक पहुंचाएंगे। फिलहाल इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। अगर Facebook पर देख रहा है तो पेज को लाइक कर लीजिए तथा Youtube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं फिर बहुत जल्द अगले वीडियो में। कैमरे के पीछे खड़े ओम प्रकाश और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।